नमस्कार दोस्तों, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ मेथी की भजिया। ये भजिया बहुत ही टेस्टी लगती है और ठंड के मौसम में तो हरी मेथी मिलती है, तो आप इस भजिए की रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा। जिन्हें मेथी का टेस्ट पसंद है उसे तो बहुत ही लाजवाब लगेगी। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। ये देखिए मैंने यहाँ पे लिया है मेथी के पत्तों को अच्छे से छांट के वॉश करके बारीक कट किया है और इसे अच्छे से वॉश करना है। उसके बाद हम डाल देंगे बेसन। तो अभी हम छोटे बाउल से एक बाउल बेसन डाल रहे हैं और यहाँ पे टू टेबल स्पून मैं सूजी का यूज़ करूँगी। इसके बाद मैं डाल देती हूँ चार से पाँच बारीक कटी हरी मिर्चें और ये एक इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट किया हुआ। इसके बाद मैं थोड़ा सा हरा धनिया डाल रही हूँ। इसके बाद मैं डाल दूँगी एक चम्मच चीनी छोटे चम्मच से और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी भी डाल देते हैं और थोड़ा सा डालेंगे गरम मसाला। बस इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए इस तरीके से। और अभी तो सर्दियों का मौसम है तो आप इस भजिए को ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी ये भजिया। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है और थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे, एक बार ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे नहीं तो ये गीला हो जाएगा और फिर हम भजिए को नहीं बना पाएंगे। तो इस मेथी के पकौड़ों को बनाने के लिए आपको थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसका एक थिक बैटर बनाना है। तो ये देखिए थोड़ा-थोड़ा पानी डाल रही हूँ और हमें बेसन कम लग रहा है तो हम थोड़ा सा बेसन इसमें और यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मैं डाल दूँगी थोड़ा सा और बेसन। तो ये देखिए थोड़ा बेसन और डालते हैं क्योंकि मेथी जो है उसमें एक कड़वा टेस्ट होता है, तो अगर मेथी ज़्यादा होगी और बेसन कम हो गया तो फिर ये जो पकौड़ों का टेस्ट है थोड़ा सा ज़्यादा कड़वा आएगा। तो यहाँ पे देखिए अब बिल्कुल परफेक्ट मैंने बेसन और मेथी को एक में मिक्स किया है और अच्छे से तैयार कर लिया है। और अब मैं क्या करूँगी कि तेल यहाँ पे गरम हो रहा है हमारा पकौड़ों को तलने के लिए, तो उसमें से एक चम्मच तेल हम ले लेंगे और ये गरम तेल इस बैटर में डाल देंगे। डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप इस तरीके से बनाएंगे तो पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। और यहाँ पे हमने मिक्स कर दिया है और यहाँ पे हम डाल देंगे एक पिंच के करीब मीठा सोडा और उसके ऊपर से थोड़ा सा पानी डाला है।
तो ये देखिए, इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और जब हमें पकौड़ों को तलना हो तभी हमें सोडे का यूज़ करना है। तो ये देखिए यहाँ पे, और मिक्स करने के बाद हमारा जो ऑयल है अच्छे से गर्म हो चुका है, तो मैं उसमें पकौड़ों को डाल दूँगी। आप चाहें तो चम्मच से भी डाल सकते हैं, नहीं तो इस तरीके से हाथों पे उठा के अपने हाथों को बचाते हुए ऑयल में डाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए ऑयल बिल्कुल परफेक्ट गर्म है, तो मैं पकौड़ों को तल लेती हूँ। तो ये देखिए मैं यहाँ पे हाथों से डाल रही हूँ। इस तरीके से सारे पकौड़ों को डाल देंगे। इन पकौड़ों को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम की भी ज़रूरत नहीं है और चाय के साथ बहुत ही टेस्टी लगते हैं, तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा। ये देखिए इस तरीके से जितने ऑयल में आ जाएंगे उतने पकौड़ों को हम एक साथ डालेंगे और तल लेंगे। ये देखिए बहुत ही कम मेहनत में लाजवाब पकौड़े बनके तैयार हो जाते हैं। और आजकल तो मेथी के हरे पत्ते इतने अच्छे मार्केट में मिल रहे हैं कि आप उसे आसानी से लेके बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने इसमें डाल दिया है और इसे एक साइड से होने के बाद ही हम इसे अलट पलट के दोनों साइडों से पका लेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक साइड से थोड़ा हो चुका है, सिक चुका है ये पकौड़ा। तो अब हम इसे पलट ले पलट ले रहे हैं इस तरीके से। और यहाँ पे देखिए बिल्कुल कलर चेंज हो चुका है और ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं क्योंकि हमने इसमें सूजी का यूज़ किया है। और अब मैं इसे निकाल लूँगी प्लेट में। तो आपको मैं नज़दीक से दिखा दे रही हूँ। थोड़ा सा यहाँ पे रुक जाते हैं ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो इसी कढ़ाई में दोबारा से गिर जाए। बस सेम प्रोसेस से हम सारे पकौड़े तल के तैयार कर लेंगे। तो इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट पे। ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही लाजवाब पकौड़े बनके तैयार है। तो मैं इसे सर्व कर लेती हूँ। मैंने पकौड़ों को धनिए की ग्रीन वाली चटनी से सर्व किया है। आपको मेरे इन पकौड़ों की रेसिपी कैसी लगी? रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों एंड टेक केयर।